नमस्कार मित्रों, मैं हिंदी प्रवक्ता राजबाला आपका अपने YouTube channel Hindi sahitya samiksha पर स्वागत करती हूँ। आज का हमारा विषय है रीतिकाल की परिस्थितियाँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदी साहित्य इतिहास में संवत 1700 से लेकर 1900 तक का समय रीतिकाल के नाम से जाना जाता है। अगर हम सन की बात करें तो यह होगा 1643 से 1843 तक का 200 वर्षों का समय, जिसे उत्तर मध्यकाल या रीतिकाल के नाम से जाना जाता है। विभिन्न विद्वानों ने इसके विभिन्न नामकरण किए, उनका जिक्र हम अगले व्याख्यान में करेंगे जिस समय हम इनके नामकरण के विषय में बात करेंगे। ठीक है, तो आज के व्याख्यान में केवल हम बात करेंगे कि रीतिकाल की परिस्थितियाँ कैसी थी। देखिए मित्रों, किसी भी भाषा साहित्य के निर्माण में युगीन वातावरण का विशेष योगदान होता है और यह युगीन वातावरण राजनीति, समाज, संस्कृति, साहित्य तथा कला के मूल्यों द्वारा निर्मित होता है। अतः किसी भी विशेष युग के साहित्य को समझने के लिए उस युग के वातावरण यानी कि सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, साहित्यिक परिस्थितियों का अध्ययन करना अत्यंत आवश्यक हो जाता है। और रीतिकाल के संदर्भ में तो यह आवश्यकता और भी अधिक बढ़ जाती है, क्योंकि इन 200 वर्षों के दौरान राजनीति, समाज और संस्कृति में अनेक उतार चढ़ाव आए। और साहित्य की अगर मैं बात करूं तो साहित्य भी एक विशेष वर्ग की अभिरुचि के द्वारा नियमित था, जिस कारण से साहित्य को भी एक नवीन दिशा प्राप्त हुई। तो आज के व्याख्यान में हम उस समय की कैसी राजनीतिक अवस्था थी, कैसी सामाजिक अवस्था थी, कैसी सांस्कृतिक अवस्था थी, साहित्य किस प्रकार से निर्मित हुआ, इन सब बातों का अध्ययन हम करेंगे। तो शुरुआत करते हैं राजनीतिक अवस्था से। तो नोट कर लीजिए, राजनीतिक अवस्था, या आप कह सकते हैं कि राजनीतिक परिस्थितियां, किसी भी प्रकार से आप इसे लिख सकते हैं। राजनीतिक अवस्था की दृष्टि से हम बात करें तो इन 200 वर्षों का समय जो है वो दो भागों में बांटा जा सकता है। अध्ययन की दृष्टि से इसे दो भागों में हम विभाजित कर सकते हैं। प्रथम भाग जो था उसे हम कह सकते हैं पूर्व युग, और द्वितीय भाग को हम कहते हैं उत्तर युग। ठीक है, तो ये जो पूर्व युग था ये रीतिकाल में, या ये कह लीजिए कि मुगल साम्राज्य का चरम उत्कर्ष और वैभव का युग था। क्यों? क्योंकि इस समय जो राजा थे, मुगल सम्राट जो थे वो कौन थे? वो शाहजहां थे। शाहजहां ने, जहांगीर ने जो राज्य विस्तार किया था, शाहजहां ने उसमें बहुत अधिक वृद्धि की और शाहजहां के समय में सम, मुगल साम्राज्य जो है वो समस्त उत्तर भारत से लेकर दक्षिण में बीजापुर, गोलकुंडा, इधर से अफगान तक जो है वो मुगल साम्राज्य विस्तृत हो चुका था। यानी कि संपूर्ण भारत और भारत की सीमाओं से बाहर भी मुगल साम्राज्य की जो है वो एक छत्र छाया <coughs> यानी कि यानी कि हम कह सकते हैं कि संपूर्ण भारत और भारत से बाहर भी क्या है, मुगल साम्राज्य का आधिपत्य स्थापित हो चुका था। और यहाँ तक कि शाहजहां के शासनकाल में राजकोष जो था वो मालामाल था, पूरा धन धान्य से भरा हुआ था, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी। स्थापत्य कला में भी मयूर सिंहासन और ताजमहल तक का भी निर्माण उस समय हो चुका था। चारों तरफ शांति थी, किसी विदेशी आक्रमण का कोई भय नहीं था। तो क्या था, हम कह सकते हैं कि यह जो युग है ये शांति और उत्कर्ष वैभव का युग था। परंतु यह जो उत्तर युग था, उत्तर युग क्या था, वो चरम ह्रास, विनाश और पतन का युग था। क्यों? क्योंकि सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में शाहजहां क्या हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं और इनकी मृत्यु की अफवाह फैल जाती है। और जैसे ही इनकी मृत्यु की अफवाह फैलती है या इनकी बीमारी की खबर, खबर जो है वो इनके पुत्रों को मिलती है, तो इनके पुत्रों में गद्दी के लिए युद्ध छिड़ जाता है। और इनका जो छोटा पुत्र औरंगजेब है वो बहुत अधिक महत्वाकांक्षी था, क्योंकि उसे पता था कि शाहजहां उसके बड़े भाई यानी कि दारा शिकोह को अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि दारा शिकोह जो थे वो अकबर की भांति उदार विचारों के व्यक्ति थे और प्रजा में भी बहुत अधिक लोकप्रिय थे। तो शाहजहां अपने बड़े पुत्र को ही गद्दी पर आसीन करना चाहते थे, परंतु औरंगजेब जो थे वो बहुत अधिक महत्वाकांक्षी थे, कट्टर थे और इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सके कि उनके बड़े भाई को गद्दी पर आसीन किया जाए। तो उन्होंने क्या किया, अपने बड़े भाई से युद्ध किया और उसे मौत के घाट उतार दिया और इधर से अपने पिता शाहजहां को भी आगरा के किले में बंदी बना दिया या कैद कर दिया और स्वयं सत्ता पर आरूढ़ हो गया। परंतु औरंगजेब क्या था, बहुत अधिक धार्मिक रूप से कट्टर था और उसकी धार्मिक कट्टरता ने चारों तरफ अशांति का वातावरण उत्पन्न कर दिया और जिसके कारण क्या है, चाहे वो मराठे हों, चाहे वो जाट हों, सिख हों, सभी के सभी औरंगजेब के कट्टर दुश्मन हो गए और चारों तरफ से क्या है, उपद्रव मच गया। और औरंगजेब जो है वो उन उपद्रवों को, उन को शांत करने में ही, उनका दमन करने में ही अपना संपूर्ण जीवन बिता देता है। तो ना तो वो कोई साम्राज्य विस्तार कर पाता है और ना ही अपने राज्य में शांति व्यवस्था ही कायम कर पाता है। हाँ, उसने हिंदुओं के मंदिरों को तोड़कर मस्जिद बनाने का काम जरूर किया और उस काम ने क्या किया, उस कम, आ, काम ने क्या है, समाज में पूरी तरह से अशांति फैला दी। और उस समय का वातावरण जो है वो ऐसा हो गया था कि जो लोग हैं वो अपनी धार्मिक आस्थाओं का जो है वो निडरतापूर्ण या दृढ़तापूर्ण पालन करने में भी क्या हो करने लगे थे, डरने लगे थे। मतलब वो अपनी धार्मिक आस्थाओं का भी पालन खुल कर के नहीं कर पा रहे थे। तो इस समय ऐसा वातावरण जो है वो औरंगजेब के समय में हो गया था। औरंगजेब की इस प्रकार की प्रवृत्ति का असर ये था कि उसके जो पुत्र थे वो भी उससे डरते थे, क्योंकि उस समय औरंगजेब की आज्ञा को न मानना क्या था, एक प्रकार का अपराध था और जिसके कारण उनके जो पुत्र थे वो भी प्रतिभावान नहीं हो पाए। या फिर 1707 में जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है तो औरंगजेब मुगल साम्राज्य को कोई अच्छा या प्रतिभावान या कुशल उत्तराधिकारी देने में असमर्थ थे या कोई अच्छा उत्तराधिकारी वो नहीं दे पाए। उनकी मृत्यु के पश्चात भी ऐसा ही हुआ, औरंगजेब के पुत्रों में भी गद्दी के लिए युद्ध छिड़ गया और उनका जो दूसरा पुत्र शाह आलम, जिसे मुअज्जम भी कहा जाता है, वह गद्दी पर आसीन हो गया। हाँ, मुअज्जम जो थे वो थोड़े बहुत उदार प्रवृत्ति के व्यक्ति थे, परंतु वे भी थोड़े समय के लिए ही राजगद्दी पर आसीन रहे और 1715 तक ही वे जो है वो राजसत्ता संभाल पाए। और सत्रह सौ बारह के पश्चात जो है वो पचास वर्षों तक आ, कुछ ऐसा हुआ कि कुछ समय तक मुगल सम्राट आए और गद्दी पर आसीन होते रहे और उतरते रहे और जो कुछ लंबे समय आरूढ़ भी हुए तो उन्होंने अपना जीवन जो है वो विलासिता में ही <coughs> काट दिया, मुगल साम्राज्य का विस्तार नहीं कर पाए। और यहाँ तक कहा जाता है कि इतने अधिक निकम्मे नकारा मुगल सम्राट हुए, जैसे कि जहांदर शाह के लिए कहा जाता है कि वे दरबार में कंघी और शीशा लेकर के बैठते थे और बालों को ही संवारते रहते थे। एक सम्राट थे जिनका नाम था मोहम्मद शाह रंगीला, बहुत रंगीन वस्त्र पहन कर के आते थे। चा चौबीस घंटे दरबार में जो है वो संगीत चलता रहता था, नर्तकियाँ नाचती रहती थी, सुरा और जो है वो मतलब शराब के प्याले चलते रहते थे। तो इस तरह का वातावरण जो था वो मुग़ल काल में उस समय था, जिसे रीतिकाल हम कहते हैं। तो इन सब बातों को जानकर के हम समझ सकते हैं कि उस समय की राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी। और इस राजनीतिक व्यवस्था का लाभ जो है फिर विदेशी आक्रमणकारियों ने उठाना शुरू कर दिया, क्योंकि जो अमीर उमराव मनसबदार जो थे वो क्या हो गए कि उन्होंने देखा कि राजा निकम्मा और नकारा है, तो उन्होंने भी अपने आप को स्वतंत्र कर लिया और उन्हें भी लगा कि हमारे ऊपर किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं है और हमें किसी का भय नहीं है, तो वो भी विलासिता में डूब गए। फिर 1738 ईस्वी में जो नादिर शाह का आक्रमण हुआ, उस आक्रमण में मुगल साम्राज्य की नींव पूरी तरह से हिल गई और रही सही कसर 1761 ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली के आक्रमण ने पूरी कर दी। और अब मुगल साम्राज्य जो है वो केवल दिल्ली और आगरा तक ही सीमित होकर के रह गया था। फिर कुछ विदेशी व्यापारी आए, खास करके अंग्रेज, और अंग्रेजों ने क्या है अंदर ही अंदर शक्ति का संचय कर लिया और उन्होंने 1803 तक संपूर्ण उत्तरी भारत पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया और जो मुगल सम्राट है वो केवल नाम मात्र का ही बादशाह रह गया था और असली सत्ता अंग्रेजों के हाथों में चली गई थी। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में यद्यपि जो आ, हमारे भारत की जनता है उसने एक विद्रोह किया और इन विलासी मुगल राजाओं को पुनः सत्ता पर स्थापित करने का प्रयास किया, परंतु यह प्रयास भी आ, जो है वो नाग असफल ही रहा और मुगल साम्राज्य का करुणापूर्ण अंत अठारह सौ सत्तावन में जाकर के हो गया।
ये तो थी केंद्रीय सत्ता की बात। और अगर मैं बात करूं देसी राजाओं, रजवाड़ों और नवाबों की, इनका भी कुछ ऐसा ही हाल था। जो राजस्थान के राजा थे वो भी इसी प्रकार विलासी हो गए थे और बहुपत्नी प्रथा में बहुत अधिक विश्वास करने लगे थे। तो इसका परिणाम ये हुआ कि ये भी राग रंग में डूब गए और अपने जो पुरानी प्रतिष्ठा थी, पुराना गौरव था, उन नकारा निकम्मे जो मुगल सम्राट थे उनसे वापस नहीं ले सके। हाँ, कुछ प्रयास जो है वो बुंदेलों ने मराठों के साथ मिलकर किया, परंतु राजपूतों की जो थोथी अहंकारवादिता होती है और उनका आपसी जो मन मुटाव था <coughs> उसका कारण, उसके कारण क्या है, वे लोग भी अपनी प्रतिष्ठा को पुनः प्राप्त करने में असफल ही रहे। तो इस प्रकार अगर हम देखें कि इस समय की राजनीतिक व्यवस्था जो थी वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। अब हम बात करते हैं इस समय की सामाजिक अवस्था की। नोट कर लीजिए, सामाजिक अवस्था, सामाजिक अवस्था। सामाजिक दृष्टि से भी यह युग जो था वो घोर पतन का ही युग था, क्योंकि इस समय क्या था, सामंतवाद का बोलबाला था और सामंतशाही के जितने भी दोष होते हैं वे सभी दोष इस समय की सामाजिक व्यवस्था में मौजूद थे और जिनका प्रत्यक्ष प्रभाव जन सामान्य के ऊपर पड़ रहा था। और सामाजिक व्यवस्था का केंद्र बिंदु कौन था? बादशाह था। और बादशाह के अधीन अमीर, उमराव और मनसबदार इत्यादि आते थे और फिर ओहदों के अनुसार अनेक कर्मचारी या ओहदेदार आते थे। और प्रत्येक जो था निम्न वर्ग का, या कह लीजिए कि प्रत्येक जो ओहदेदार था वो अपने से उच्च अधिकारी को खुश करना अपना कर्म समझता था, अपनी नीति समझता था। और जो उच्च ओहदेदार थे वो अपने से निम्न कर्मचारियों को अपनी निजी संपत्ति समझते थे और उनका उपयोग केवल अपने लिए ही मानते थे। और अगर बात करूं तो समाज दो वर्गों में बटा हुआ था, शोषक वर्ग और शोषित वर्ग। और जो शोषित वर्ग थे उनके शोषित वर्ग में भी दो वर्ग आते थे। पहला जो वर्ग था उसमें थे आ, किसान और मजदूर, किसान और मजदूर। और जो दूसरा वर्ग था उसमें थे जमींदार, साहूकार, व्यापारी, दुकानदार, ये जो लोग थे ये शोषित वर्ग में तो आते थे, परंतु ये प्रथम वर्ग में और ये द्वितीय वर्ग में। और <clears throat> जो प्रथम वर्ग की आय का जो स्रोत था, यानी कि शोषक वर्ग की आय का स्रोत कौन थे? यही द्वितीय वर्ग के लोग थे, क्योंकि इन्हें जो पैसा है वो कहाँ से प्राप्त होता था? किसानों, मजदूरों, जमींदार, साहूकारों से कर के रूप में या राजकोष के रूप में इन्हें क्या है, ये पैसा प्राप्त होता था जो इनके राजकोष को भरता था। <coughs> जमींदार, साहूकार का आय का स्रोत कौन थे? ये किसान और मजदूर थे। तो ये किसान और मजदूर जो थे ये चारों तरफ से पिस रहे थे, क्योंकि किसान और मजदूर किस पर निर्भर थे? खेती पर निर्भर थे और दिहाड़ी पर निर्भर थे। किसानों की जो खेती है उसके ऊपर अनेक प्रकार से प्रभाव पड़ता था। पहला प्रभाव तो पड़ता था जब सैनिक जब कूच के लिए जाते थे, यानी कि युद्ध के लिए जाते थे, तो जब उनके खेतों में से निकलते थे तो खड़ी फसल को बर्बाद करके निकल जाते थे। दूसरी ओर कभी अतिवृष्टि हो गई, कभी ओलावृष्टि हो गई, कभी बारिश नहीं हुई, तो इन सब बातों का प्रभाव भी किस पर पड़ता था? इसकी खेती पर पड़ता था। परंतु खेती ना होने के बावजूद, फसल ना होने के बावजूद भी इसे क्या करना पड़ता था? लगान देना पड़ता था। और उस लगान को देने के लिए फिर उसे क्या करना पड़ता था? जमींदारों, साहूकारों या व्यापारियों से पैसा ब्याज पर लेना पड़ता था। और उस ब्याज को चुकाने के लिए फिर उसे क्या करना पड़ता था? मजदूरी करनी पड़ती थी, बेगार करनी पड़ती थी। और उस मजदूरी को करते करते उसका संपूर्ण जीवन निकल जाता था, परंतु इन जमींदारों और साहूकारों का ब्याज तक वो नहीं चुका पाते थे। तो अगर हम कहें कि <coughs> किसान और मजदूर जो थे, इनकी स्थिति इस समय जो थी वो सबसे अधिक क्या थी? बेकार थी या फिर बहुत अधिक ये लोग बेबस थे।
अब मैं बात करती हूँ नारी की। जैसा कि रीतिकाल के साहित्य में भी देखा जाता है कि नारी जो थी इस समय केवल और केवल भोग्या के रूप में देखी जाती थी। जो पुरुष है वो नारी को अपनी संपत्ति मात्र समझते थे और उसके शरीर का उपयोग करना अपना धर्म मानते थे। और नारी जो है वो घर की चार दीवारी में ही कैद होकर के रह गई थी। और यहाँ तक कि इतना बुरा हाल था कि जो अमीर वर्ग के लोग हैं वे निम्न वर्ग की लड़कियों को उठा कर के ले जाते थे और उनका शारीरिक शोषण करते थे, जिसका परिणाम यह हुआ कि लड़कियों के कम उम्र में ही विवाह कर दिए जाते थे और बाल विवाह प्रथा का जन्म हो गया। इधर से पर्दा प्रथा, सती प्रथा इत्यादि अनेक कुरीतियां जो थी वो समाज में व्याप्त हो गई, क्योंकि अपनी बहन बेटियों को बचाने का इन्हें क्या है एक ही तरीका नज़र आता था। इन सब तरीकों के माध्यम से ही वो उनकी अस्मिता की रक्षा करना चाहते थे। तो समाज में क्या है, अनेक बुराइयां या अनेक कुप्रथाएं प्रचलित हो गई और नारी जो थी इसकी स्थिति जो है वो बहुत बदतर हो गई थी। नारी को केवल एक शरीर माना जाता था, उसके भाव क्या है, उसकी क्या मनोदशा है, इस बात का कोई भी जिक्र नहीं होता था, इस बात की किसी को कोई परवाह नहीं थी। और अगर हम राजमहलों की बात करें तो राजमहलों में जो राजकुमार हैं या फिर जो शहजादे थे वो भी तीतर बटे बटेर लड़ाना, तीतरों को पालना, शतरंज खेलना, लड़कियों से छेड़छाड़ करना, इसी प्रकार के कामों में जो है वो व्यस्त रहते थे, क्योंकि क्योंकि उन्हें शिक्षा नहीं दी जाती थी। और शिक्षक वर्ग भी जो है वो इसी प्रकार का था कि आ, काम कला की शिक्षा देकर ही अपने जो शिक्षक कर्म की इतिश्री समझ लेता था और फिर वैसे ही काम कला का प्रभाव उन शहजादों पर पड़ता था। इधर से जो शहजादियाँ थी, जो राजकुमारियाँ थी, उनकी विलासी माताएं उन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही थी, जिसके कारण वो अपने ही महल के नौकरों चाकरों से इश्क लड़ाने लगती थी, उन्हीं से प्रेम व्यापार करने लगती थी। यहाँ तक कि विवाहिताओं का भी, विवाहिता जो औरतें थी या रानियाँ थी, बेगमें थी, उनका भी हाल कुछ इसी प्रकार का था। तो हम कह सकते हैं कि सामाजिक दृष्टि से भी यह काल घोर पतन का ही काल कहा जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं इस समय की सांस्कृतिक परिस्थितियाँ किस प्रकार की थी। लिख लीजिए <coughs> सांस्कृतिक परिस्थितियाँ।
सांस्कृतिक अवस्था कह लीजिए या परिस्थितियाँ आप कह सकते हैं। तो सांस्कृतिक दृष्टि से भी यह काल जो था वो उत्तम नहीं था, क्योंकि जहांगीर, अकबर या शाहजहां ने अपनी उदारतापूर्ण नीति और संतों और सूफियों के प्रभाव के कारण, उन प्रवचनों के कारण हिंदू और इस्लाम जो एक दूसरे के निकट आए थे, तो औरंगजेब की कट्टरतापूर्ण नीति के कारण वो लोग पूरी तरह से अलग हो गए थे। और जिसका प्रभाव यह पड़ा कि औरंगजेब इतने अधिक कट्टर थे, मैंने पहले <coughs> राजनीतिक अवस्था में भी बताया कि जो लोग हैं वो अपनी धार्मिक आस्थाओं का दृढ़तापूर्वक पालन करने में भी डरने लगे। इधर से जो हिंदू भाषी जो लोग थे या हिंदी भाषी जो क्षेत्र था, उस क्षेत्र में वैष्णव संप्रदाय का बोलबाला था और वैष्णव संप्रदाय के जो पीठाधीश थे वे भी क्या है, राजाओं को, अमीरों को जो है वो गुरु दीक्षा देने लगे। और उस गुरु दीक्षा के कारण जो था वो उनका तत्व चिंतन जो था वो गायब हो गया, क्योंकि लोभवश पैसे के लालच में वो ऐसा करते थे, तो धर्म से तत्व चिंतन गायब हो गया और धर्म में क्या आ गई, भौतिकता समाहित हो गई। और जो राधा और कृष्ण भक्ति काल में आराध्य थे, पूजनीय थे, श्रद्धा भाव से पूजे जाते थे, वही राधा और कृष्ण रीति काल में सामान्य नायक नायिका के रूप में हो गए और माधुर्यपूर्ण भक्ति का बहाना बना करके उनका श्रृंगारिक चित्रण किया जाने लगा। यही हाल राम जो संप्रदाय था, राम भक्ति संप्रदाय था, उनका भी ऐसा ही हाल था। और राम भक्ति संप्रदाय का जो स्थान था वो रसिक संप्रदाय ने ले लिया। जो राम बहुत मर्यादित रहे हैं, जिनका, जिन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता है, उसी राम का भी विलासितापूर्ण चित्रण जो है वो इस युग के वातावरण में किया जाने लगा। और रामचरितमानस, श्रीमद् भागवत ये क्या है, ये केवल और केवल विलासिता का या मनोरंजन का साधन बनकर के रह गए थे।
जो धर्म का स्वरूप है वो असली स्वरूप लगभग गायब हो गया था। हाँ, ये है कि जो हिंदी भाषी जो दक्षिण क्षेत्र थे उनमें क्या है कि तत्व चिंतन था, परंतु उनका प्रभाव जो है वो हिंदी भाषी क्षेत्रों पर नहीं पड़ रहा था। और ये लोग जो हैं जैसे कि हिंदू जो है वो मंदिरों में जाना, छापे तिलक लगाना इत्यादि ही अपना <coughs> धार्मिक कृत्य समझने लगे, तो इधर से इधर से मुसलमान जो है वो रोजे रखना, नमाज पढ़ना, इसी को ही अपना धर्म समझने लगे। कहने का अर्थ है कि जो धर्म का तात्विक चिंतन है या जो धर्म का असली स्वरूप जो है, जिससे व्यक्ति के संस्कारों में उदारता आती है, उसके स्वभाव में नैतिकता आती है, तो वह जो धर्म का स्वरूप था वह बिल्कुल गायब हो चुका था। जो मंदिर और मस्जिद है वो विलासिता के अड्डे बन गए थे, क्योंकि जो निम्न वर्ग है वह भी धर्म भीरु हो गया था और क्या है अंधविश्वासों के चक्कर में फंसकर क्या है महंतों और पुजारियों और ये जो मुल्ले हैं इनके दरबारों पर माथा रगड़ना वो शुरू कर देते हैं और वहीं से अपने मनोरथ को सिद्ध करने का प्रयास करते हैं और इनका फ़ायदा वही महंत और पुजारी उठाते हैं, और जिसके कारण जो <coughs> मंदिर मस्जिद हैं वो भी क्या हो जाते हैं, विलासिता का और भ्रष्टाचार का अखाड़ा बन करके रह जाते हैं। तो धर्म की दृष्टि से कह लीजिए या सांस्कृतिक वातावरण उस समय बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। अब हम बात करते हैं उस समय की साहित्यिक अवस्था किस प्रकार की थी, तो <coughs> लिख लीजिए, साहित्य एवं कला। साहित्य और कला की दृष्टि से यह युग पर्याप्त समृद्ध कहा जा सकता है, क्योंकि इस युग के जो कवि थे वो सामान्य वर्ग के व्यक्ति थे, परंतु किसी न किसी राजा के अधीन होने के कारण उनकी गिनती जो है वो समाज के प्रतिष्ठित व्यक्तियों में होने लग जाती थी और राजाओं के दरबारों में इन्हें बहुत अधिक मान सम्मान मिलता था। और यह स्वाभाविक सी बात है कि कलाकार या कवि को मिलने वाला सम्मान उसके सृजन कार्य को हमेशा प्रोत्साहित करता है और इस मान सम्मान का ही परिणाम था कि इस युग के कवि ने अपनी, अपने काव्य का गुण और परिमाण दोनों ही दृष्टियों से बहुत अधिक विकास किया।
तो इस युग में जो साहित्य है वो बहुत अधिक विशल और विशद और विशाल है, जिस पर हिंदी साहित्य गर्व कर सकता है। परंतु इसका विपरीत प्रभाव भी पड़ा। इसका विपरीत प्रभाव ये पड़ा कि ये जो आश्रयदाता थे ये अपनी रुचि के अनुसार कवियों से लिखवाते थे और कवि क्योंकि उन आश्रयदाताओं के यहाँ रह रहा था, उनसे धन अर्जन कर रहा था, उनसे उसकी आजीविका चल रही थी, तो <coughs> कवि भी उन आश्रयदाताओं की अभिरुचि के अनुसार लिखने के लिए पूरी तरह से मजबूर था। इसी कारण यह हुआ, इसका प्रभाव यह पड़ा कि जो साहित्यकार या ये कह लीजिए कि जो कवि प्रतिभा का विकास जितना उत्तम दृष्टि से होना चाहिए था उतना उत्तम नहीं हो पाया, क्योंकि जो काव्य कला थी वो राजाओं की अभिरुचि से बंधी हुई थी और राजाओं की <coughs> अतिशयोक्तिपूर्ण गुणगान करना, राजाओं की विलासिता या उनकी वासना को गुदगुदाने के लिए श्रृंगारिक रचनाएं लिखना, इन कवियों की क्या हो गई थी, विवशता हो गई थी। तो काव्य का वह उत्तम रूप ये प्रस्तुत नहीं कर पाए जितना उत्तम रूप ये प्रस्तुत कर सकते थे या जितनी इनकी प्रतिभा थी वो निखर कर सामने नहीं आ सकी। <coughs> दूसरा उन पर क्या प्रभाव पड़ा कि इस समय की राजभाषा क्या थी, फारसी राजभाषा थी। और फारसी जो राजभाषा है या फारसी कह लीजिए कि फारसी की जो शैली है वो अलंकृत शैली है, चमत्कार प्रधान शैली है। तो इस चमत्कार प्रधान शैली का प्रभाव जो है वो इस युग के कवियों पर दिखाई पड़ा। परंतु एक बहुत अच्छी ये बात हुई कि ये कवि अपने सौंदर्य प्रधान उपकरणों की खोज में फारसी ग्रंथों की ओर नहीं गए, बल्कि कहाँ गए, संस्कृत ग्रंथों की ओर ये उन्मुख हुए और इन्होंने अपने सौंदर्य उपकरणों की खोज के लिए क्या है, संस्कृत ग्रंथों के का रीति निरूपण करना शुरू कर दिया। और यह रीति निरूपण इतनी अधिक मात्रा में हुआ कि इस काल का नाम ही रीतिकाल पड़ गया। <coughs> और अनेक जो है वो ग्रंथ लिखे गए, कोई रस से संबंधित था, कोई अलंकार, नायिका भेद, काव्य प्रयोजन, काव्य हेतु, इन सब बातों को लेकर के अनेक ग्रंथ लिखे गए। और इन ग्रंथों को लिखने के दो ही उद्देश्य थे। एक तो उद्देश्य ये था कि उस समय का कवि जो है वो अपने काव्य सामर्थ्य का प्रदर्शन करना चाहता था और दूसरा अपने राजाओं या आश्रयदाताओं को वो काव्य शिक्षा देना चाहते थे।
तो इन दो प्रयोजनों से या इन दो प्रकार के उद्देश्यों से उन्होंने इस प्रकार के साहित्य की रचना की थी। <coughs> इधर से जो कुछ एक कवि ऐसे भी हुए जो किसी भी राजा के संरक्षण में काव्य रचना नहीं कर रहे थे, बल्कि स्वतंत्र रूप से काव्य रचना कर रहे थे। तो <coughs> आश्रित कवियों और स्वतंत्र कवियों को मिलाकर के इस काल में जो साहित्य है वो विशद है, गुण की दृष्टि से और परिमाण की दृष्टि से भी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि साहित्य की दृष्टि से यह युग जो था वो क्या था, समृद्ध युग कहा जा सकता है। और अगर हम कला की बात करें तो इस काल में स्थापत्य कला का चरम उत्कर्ष हुआ। इसमें भी हम पूर्व युग और उत्तर युग की बात कर सकते हैं। जैसे कि पूर्व युग में जो जहांगीर थे उनके आ, समय को चित्रकला का स्वर्ण युग माना जाता है और शाहजहां ने अपने समय में स्थापत्य कला को बहुत महत्व दिया। जैसे कि उन्होंने जामा मस्जिद बनवाई, इधर <coughs> ताजमहल का निर्माण करवाया। तो बहुत से उन्होंने अनेक प्रकार के मस्जिदों का निर्माण करवाया, अनेक प्रकार के भवनों का उन्होंने निर्माण करवाया। इधर और अगर हम देशी राजाओं की बात करें तो राजस्थान की जो राजस्थानी शैली है, चित्र शैली है, उसका विकास हुआ और पर्वतीय जो क्षेत्र थे उनमें जो चित्र शैली का विकास हुआ उसे कांगड़ा शैली के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार क्या है, इस काल में कला और साहित्य जो था वो बहुत समृद्ध था, इसका चरम उत्कर्ष हुआ। परंतु राजनीति की दृष्टि से कहें, सामाजिक दृष्टि से कहें या सांस्कृतिक दृष्टि से कहें तो यह काल जो था वो घोर पतन का काल था। इस प्रकार से यह हमारा प्रश्न यहीं पर समाप्त होता है। <coughs> किसी को कहीं से भी कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये मेरा व्याख्यान पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, आज तबीयत थोड़ी सी ख़राब है तो इस वजह से आ, कुछ व्यवधान उत्पन्न हुए, उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ। धन्यवाद।